हम हमेशा चाहते हैं कि जिंदगी की हर रेस में, हर दौड़ में हम आत्मविश्वास से भरपूर रहें। चाहे कोई भी समस्या हो, कोई भी प्रॉब्लम हमारे सामने आए, हमारा कॉन्फिडेंस हमेशा चरम सीमा पर होना चाहिए। लेकिन कभी-कभी कुछ ऐसे हालात भी हो जाते हैं, ऐसी समस्याएं भी हमारे सामने आ जाती हैं जिनके चलते हम अपना कॉन्फिडेंस खोने लगते हैं धीरे-धीरे। Alopecia एक ऐसी समस्या है जिसमें आप बालों के साथ-साथ अपना आत्मविश्वास भी खोते हैं, क्योंकि जब कोई भी चीज आपकी लुक्स को अफेक्ट करती है, आपकी पर्सनैलिटी को अफेक्ट करती है, तो कहीं ना कहीं उसका असर हमारे कॉन्फिडेंस पर, हमारे आत्मविश्वास पर जरूर पड़ता है। आज हम जानेंगे कि आयुर्वेद के जरिए हम Alopecia का किस तरह से इलाज कर सकते हैं और ये बताने के लिए हमारे साथ हैं ayurveda Expert डॉक्टर Saurabh Sharma. आपका बहुत बहुत स्वागत है आज menz में। पहले मैं आपको बताना चाहूंगा Alopecia से जुड़ी हुई कुछ खास बातें, आइए देखते हैं।
बालों का बेहिसाब झड़ना, सिर पर गोल्ड bald पैचेस, थिन और रफ हेयर पैटर्न, सिर के बीच से कम होते बाल हो सकते हैं Alopecia के संकेत। आज के दौर में हर दूसरा इंसान बालों से जुड़ी किसी न किसी समस्या से परेशान है। Alopecia एक Hair loss प्रॉब्लम है। मर्दों में इस समस्या को मेल पैटर्न Hair loss कहते हैं। आंकड़ों पर नजर डालें तो Alopecia के शिकार लोगों में तकरीबन 60% मेल्स हैं और आमतौर पर 40 की उम्र के बाद शुरू होती है Alopecia की शिकायत। इसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे hair follicles का डैमेज होना, scalp में कोई infection, stress, कोई surgery या illness. एक्सपर्ट्स के मुताबिक malaria, tuberculosis, typhiod और hepatic जैसी बीमारियों में मेडिकेशंस के दौरान Alopecia की शिकायत होती है। ऐसे में बालों की सही देखभाल के लिए अपने लाइफस्टाइल और diet में सही बदलाव लाने की जरूरत है।
Alopecia को मेल पैटर्न baldness भी कहा जाता है और ये माना जाता है कि दुनिया भर में मेल पॉपुलेशन में लगभग 50% लोगों को 50 साल की उम्र के बाद Alopecia जरूर हो जाता है या आमतौर पर उनमें देखा जाता है। लेकिन सिर्फ फिजिकल प्रॉब्लम्स के साथ साथ ही नहीं, कुछ साइकोलॉजिकल इश्यूज भी होते हैं जिनके चलते लोग Alopecia के शिकार हो जाते हैं। आइए इस बारे में डिटेल में बात करते हैं। सौरभ जी, Alopecia के शिकार लोगों में देखा जाता है मेल पैटर्न baldness होती है, सिर पर जगह-जगह चकत्ते बन जाते हैं जहां बाल नहीं होते। अ, अपने आप में ये साइकोलॉजिकली बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि अचानक ही अगर आपके सर से एक जगह से बाल गायब हो जाएं तो दिमागी तौर पर तो आपको परेशान भी करता है, साथ ही साथ शारीरिक तौर पर तो ये एक अपने आप में प्रॉब्लम भी है।
बिल्कुल देवेश, अच्छी बात कही, लेकिन हाँ सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि जैसा कि आपने कहा कि साइकोलॉजिकली, तो साइकोलॉजिकली परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मॉडर्न साइंस ये कहती है कि यह एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
ऑटो इम्यून, जैसा कि हम सभी जानते हैं, जब हमारी इम्यूनिटी हमारे ही खिलाफ हो जाती है या हमारे जो डब्ल्यू बी सीज़ हैं वो हमारे अगेंस्ट वर्क करने लगते हैं, और स्पेशली Alopecia के केस में ये डब्ल्यू बी सी जो hair follicles होते हैं, हम सभी लोग जानते हैं कि जो बाल हैं वो तो नॉन ग्रोएबल या फिर उसके अंदर ग्रोथ केवल hair follicles के थ्रू ही होती है।
हम्म। जी, बिल्कुल। हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। हम्म। hair follicles के थ्रू होती है, जी।
तो ये जो white blood, white blood cells होते हैं, डब्ल्यू बी सी होते हैं, ये हमारे hair follicles को खाने लगते हैं या उसकी स्क्वेंजिंग करते हैं और इसी वजह से Alopecia होता है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। ओके।
लेकिन ये अपने आप में वापस रीग्रोथ होता है, अपने आप ठीक हो जाता है, तो इसलिए घबराने वाली कोई चिंता की बात है नहीं इसमें।
हाँ, हाँ। माना जाता है कि जो लोग अपनी diet में प्रोटीन का इंटेक कम करते हैं उन लोगों को Alopecia होने का खतरा ज्यादा होता है।
बिल्कुल देवेश, एकदम सही बात बताई आपने सभी को।
हम्म।
होता क्या है, जैसे कि हम नॉर्मली कहते हैं, proteins are the building blocks of our body, और जितनी भी ग्रोथ होनी है, रिप्रोडक्शन होना है हमारे सेल्स का, जितने भी फर्दर डेवलपमेंट होना है, वो सभी प्रोटीन के लिए ही, प्रोटीन ही सिंथेसिस करता है।
हम्म। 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 जी। हाँ, हाँ। जी।
और ऐसे में जब हम Alopecia की बात करते हैं तो हमारा जो बाल है वो तो बिल्कुल निर्जीव है, लेकिन जो उसके hair follicles हैं वो hair follicles ही अपने आप रिप्रोड्यूस करते जाते हैं और बढ़ते जाते हैं, और इसी के थ्रू हमारा बाल बढ़ता है।
जी। हाँ, हाँ। बिल्कुल। हम्म, हम्म,
तो अगर प्रोटीन नहीं होगा या प्रोटीन हम कम लेंगे तो ऐसे में hair follicles रिप्रोड्यूस नहीं करेंगे, hair follicles बढ़ेंगे नहीं और Alopecia हो जाएगा।
जी। हम्म। एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर, ये समस्या पुरुषों में ही आमतौर पर ज्यादा क्यों पाई जाती है?
देवेश, पुरुषों के लिए हम हमेशा बोलते हैं कि जब हम Alopecia की बात करते हैं और ऑटो इम्यून डिसऑर्डर की बात करते हैं तो होता यह है कि जो हमारी diet और daily routine है, जैसे कि मैं हमेशा इसके ऊपर एम्फेसाइज करता हूँ कि daily routine आमतौर पर देखा जाता है कि मेल्स ही daily routine के मामले में थोड़े से लापरवाह होते हैं, या साथ ही साथ स्मोकिंग करना हुआ या अल्कोहल का सेवन हुआ, जो सारी चीज़ें पित्त को बढ़ाती हैं, और Alopecia एक पित्त का डिसऑर्डर है, इसलिए मेल्स में ज़्यादा पाई जाती है।
जी। जी। हम्म, हम्म, जी। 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 हाँ, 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 हाँ। जी, बिल्कुल। हम्म, जी, तो मेरे ख्याल से खुद के प्रति जो लोग लापरवाह ज्यादा होते हैं वो लोग इस समस्या के शिकार ज्यादा हो जाते हैं। हेरिडिटरी तो कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन जो प्रॉब्लम हमारे शारीरिक तौर पे जो हमसे जुड़ जाती हैं, हमारे जीने के तौर तरीकों के साथ-साथ, वो उस पर ध्यान देना बहुत ज्यादा जरूरी है। यहाँ पर लाइफस्टाइल पर ध्यान देना ज्यादा जरूरी है। उषा हमारे साथ है मेरठ से, बताएं उषा।
हेलो।
जी कहें।
Good evening sir.
Good evening.
Sir मुझे ये पूछना है कि मेरे बाल ही बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, बहुत ही कंघा भर के निकलते हैं, पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था, बहुत ही ज़्यादा झड़ रहे हैं, बहुत ही पतले हो गए हैं सर।
ओके।
मुझे ये बताइए, बहुत ही ज़्यादा परेशान हूँ सर मैं, बहुत ज़्यादा।
जी।
देखिए उषा जी, हो सकता है क्योंकि आपकी एज हम शायद आपसे पूछ नहीं पाए, हो सकता है ये मीनोपॉजल, अगर आप मीनोपॉज यानी 45 के आसपास की एज में हैं तो हो सकता है मीनोपॉजल स्टेज के सिंड्रोम्स हों।
हाँ, हाँ। ओके।
ऐसे में क्या होता है देवेश की जो हमारे हार्मोन्स हैं, एंड्रोजन, टेस्टोस्टेरोन, ये जो हार्मोन्स हैं इनका थोड़ा सा चेंजिंग होती है और इसमें हेयर फॉल बहुत ही एक्सेसिव होता है।
हम्म, जी। जी। हाँ, हाँ।
अगर आप मीनोपॉजल स्टेज में हैं यानी आपके पीरियड्स अगर एबनॉर्मल हो रहे हैं, ऐसे में आप अशोका रिष्ट तीन-तीन चम्मच सुबह शाम खाने के बाद गुनगुने पानी से लीजिए और साथ ही साथ भृंगराज रंगराज का चूर्ण आधी चम्मच रात को सोने से पहले दूध से लीजिए, हेयर फॉल भी कम होगा और सारे जो आपके फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं और हार्मोन्स हैं उनके भी रेगुलेशन ठीक रहेगा।
हम्म, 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 हम्म। जी। हाँ, हाँ। अ, डॉक्टर सौरभ, जो मर्द ज़्यादातर बॉडी बिल्डिंग में इन्वॉल्व रहते हैं या या फिर वेट लिफ्टिंग में इन्वॉल्व रहते हैं और जिसके चलते वो लोग स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल करते हैं, बॉडी सप्लीमेंट्स का इस्तेमाल करते हैं, इन लोगों में बहुत ही बड़ी तादाद पाई जाती है मेल मेल पैटर्न baldness की।
बिल्कुल दिवेश, ऐसा कभी ना करें, क्योंकि जैसा कि भी हमने बात की प्रोटीन की, तो हाँ प्रोटीन लीजिए लेकिन नेचुरल प्रोटीन लीजिए, कोई भी आर्टिफिशियल प्रोटीन या स्टेरॉइड का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि हमारी बॉडी जिसके अंदर की हम आहार लेते हैं उसका पाचन होता है और उसके बाद सारी धातुएं बनती है, तो उसको उसी क्रम से बनने दें।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। ओके।
क्योंकि अगर आप स्टेरॉइड लेंगे तो डेफिनेटली आपको एक बार तो ये अच्छी बॉडी, जैसा हम बोलते हैं, अच्छी बॉडी देगा, अच्छी फिजिकल फिटनेस देगा, लेकिन जो आपके नॉर्मल सारे कार्य हैं या जितने भी सेल्स का मेटाबॉलिज्म है उसको हैम्पर करेगा और इन, इन फ्यूचर आपको बहुत प्रॉब्लम दे सकता है।
जी। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। जी। तो क्या हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि हार्मोनल इम्बैलेंस जब किसी भी शरीर में हो जाता है तो वहाँ पर हेयर फॉल हो सकता है?
बिल्कुल देवेश, बिल्कुल, क्योंकि जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है जो कि मेल्स में ज़्यादा पाया जाता है, फीमेल्स में कम, वो बेसिकली जितनी भी बालों की ग्रोथ होती है, चाहे वो हेयर्स हों, चाहे वो हमारे अंडर आर्म्स में, पेट्स के अंदर जितने भी बालों की ग्रोथ है, वो टेस्टोस्टेरोन ही बेसिकली इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और यदि इसका रेगुलेशन हो जाता है या कम या ज़्यादा हो जाता है तो डेफिनेटली Alopecia हो जाता है।
हम्म। ओके, आर के कौर जी हमारे साथ जुड़ गए हैं, बताएं।
नमस्कार डॉक्टर साहब।
नमस्कार।
जी।
डॉक्टर साहब मैंने लगभग तीन महीने पहले बालों में रिबॉन्डिंग करवाई थी।
ओके।
उस मेरे बाल जैसे बहुत ड्राई और हैवी हैं तो मुझे लगता है कि जैसे उसके बाद मैनेजेबल हो गए हैं, संभाल इजीली।
हम्म, ओके। ओके।
पर अब वीक हो गए हैं सर बाल, फोर्टी थ्री इयर्स की मेरी एज है और रेगुलर मुझे कलर भी करना पड़ता है, वाइट बाल ज़्यादा है, तो अब मैं अब एट प्रेजेंट कैसे इनको मेंटेन रख सकती हूँ?
I think ये जो जिस तरह की जो हमने चीज़ों को अपनाना शुरू किया है, इन पर ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। केमिकल ट्रीटमेंट्स लोग करवाते हैं बालों में, हेयर स्ट्रेटनिंग करवाते हैं, जिन लोगों के बाल बहुत ज़्यादा कर्ली होते हैं, जिन लोगों के स्ट्रेट होते हैं वो कर्ली करवाते हैं। I think जो चीज़ हमें दी गई है हम उस चीज़ को नहीं अपनाते हैं।
बिल्कुल देवेश, होता यही है। जैसा कि देवेश आपने अच्छी बात कही कि हम लोग आर्टिफिशियल चीज़ों की तरफ ज़्यादा बढ़ रहे हैं।
जी।
जैसा कि आपने बताया कि कलर करना पड़ता है, ब्लॉन्ड करवाया, तो जो उसकी, जैसा कि मैंने अभी बताया कि ये तो निर्जीव हैं, जो हमारे बाल तो निर्जीव हैं, लेकिन उनकी रूट्स तो जीवित हैं, वो रूट से ही ग्रो करते हैं।
बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म, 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 बिल्कुल। हाँ, हाँ।
अब आप उनकी स्ट्रेटनिंग कराएंगे, ब्लॉन्डिंग कराएंगे तो जो उसकी रूट्स है उस पर इफेक्ट पड़ेगा और रूट्स लूज हो जाएंगी।
हम्म, बिल्कुल।
तो प्लीज़ मैम आगे से ऐसा ना करें।
हम्म,
और अगर आपको बाल सफ़ेद होने की ही प्रॉब्लम है तो इसके लिए काफ़ी आयुर्वेदिक मेहंदी वगैरह आती हैं, उनका इस्तेमाल करें जो कि ग्रोथ भी दें और डेफिनेटली आपको जो प्रॉब्लम है इसके अंदर भी आपको रिलीफ दें।
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल, और हर्बल तरीके जो भी हम इस्तेमाल करते हैं वो कहीं ना कहीं हमारे शरीर को तो साफ सुथरा रखते ही हैं, सेहतमंद रखते ही हैं। I think उनका जो एक नेचुरल इफेक्ट होता है, जो एरोमा होता है, वो भी बहुत सूदिंग होता है।
बिल्कुल देवेश, ऐसे में लेवेंडर ऑयल बहुत अच्छा इफेक्ट करता है, बालों की ग्रोथ भी बढ़ाता है और स्पेशली मैडम के लिए तो वो एक रामबाण औषधि है।
हम्म, ओके, वेल यहाँ एक और कॉलर हमारे साथ हैं, बताएं।
बलजीत जी सवाल पूछें।
हेलो नमस्कार डॉक्टर साहब।
नमस्ते।
हाँ जी, ऐसा मेरा बेटा ट्वेंटी फाइव इयर्स का है तो उसको एक तो इम्यून सिस्टम भी वीक है, खाने पीने में प्रॉपर खाना नहीं खाता और जो भी कुछ खाने को दें तो मना करेगा भी मेरा मन नहीं करता खाने को, बहुत कम खाता है।
हम्म। जी।
फिर ये है कि सिर्फ रात के टाइम दो चपाती खा लेगा तो जो उससे थोड़ा सा उसको लगता है भी खाना मैं पेट भर के खा लिया। दिन में एक चपाती खाता है बस, तो नाश्ता भी कर लेता है।
बलजीत जी, कई बार ऐसा देखा जाता है बढ़ती उम्र में बच्चों में इस तरह की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। वो कई बार जंक फूड की तरफ उनका ध्यान ज़्यादा रहता है और घर में जब हमें घर का खाना दिया जाता है तो हम थोड़ा सा नाक मुंह बनाते हैं वो खाना खाने में। बहरहाल आपको इसका परफेक्ट इलाज बताने की कोशिश करेंगे, पर फिलहाल यहाँ वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, कहीं मत जाइएगा। अगर आप Alopecia के शिकार हैं तो आपको कुछ चीज़ों का ख्याल रखना बेहद ज़रूरी है, जैसे कि आप अपने बालों में ब्लो ड्रायर का इस्तेमाल ना करें। जब भी आपके बाल गीले हों तो उन्हें बहुत ही हार्ड तरीके से टॉवल से रब ना करें, क्योंकि जब बाल गीले होते हैं तो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं और ऐसे में टूटने का खतरा ज़्यादा हो जाता है। ब्रेक पे जाने से पहले बलजीत जी जानना चाहती थी कि उनके बेटे को भूख नहीं लगती, वो रोटी नहीं खाता।
देखिए बलजीत जी, जैसा कि हमने अभी ब्रेक से पहले डिस्कस किया कि यहाँ काउंसलिंग का बहुत ज़रूरत महत्व है।
जी। जी।
आप काउंसलिंग कीजिए, बच्चे को इतना अच्छा खाना बना के दीजिए कि वो बाहर का खाना ना खाए, और फिर भी अगर उसे भूख नहीं लगती, हिंगवाष्टक चूर्ण, हिंगवाष्टक चूर्ण आधी चम्मच, आधी चम्मच घी में मिलाकर जो हम रोटी का पहला गस्सा लेते हैं, सग्रास, रोटी के पहले गस्से के साथ दीजिए, भूख भी अच्छी लगेगी और डाइजेशन भी बेटर होगा उसका।
जी। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। ओके, वेल किरण भी हमारे साथ हैं, बताएं किरण।
हेलो।
जी कहें।
हाँ डॉक्टर साहब, मुझे अपनी बेटी के बारे में पूछना है। वो 22 साल की है और उसके ना हेयर बहुत ड्राई है, कर्ली हेयर है तो इससे ड्राई है और बिल्कुल ग्रोथ नहीं है, लंबे नहीं होते, घने भी नहीं होते, वो जैसे है एज it is उल्टा कम ही होते हैं, बहुत टूटते ही रहते हैं, ग्रोथ बिल्कुल नहीं है बालों में।
हम्म।
और एक है उसको साइनस की भी बहुत प्रॉब्लम है, साइनस की वजह से आईब्रोज में ऊपर बहुत दर्द रहता है, उसको फ्लेक्सोन खानी पड़ती है हर दूसरे दिन, उसको तभी नींद आती है, और कॉन्स्टिपेशन भी बहुत है।
ओके। हम्म।
तीनों चीजें उसकी बड़ी प्रॉब्लम है डॉक्टर साहब, please help.
I think Kiran ji कारण खुद ही बता चुकी हैं, साइनस की जो प्रॉब्लम है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली दिवेश।
बिल्कुल।
किरण जी, आपने खुद ही कारण बताया, जो साइनस की प्रॉब्लम है, आयुर्वेद में कहते हैं कि नासा ही शीर्षोद्वारम, और सारे जितने भी बाल हैं वो हमारे सिर पे हैं, तो अगर नोज़ के अंदर ही चैनल्स ब्लॉक हैं, जैसा कि आपने बताया कि साइनसेस ब्लॉक्ड हैं, तो जो प्रॉपर न्यूट्रिशन है या जो ऊपर प्राणवायु जो ऊपर जाती है, जाके नर्व सेल को स्टिमुलेट करती है और प्रॉपर ग्रोथ होती है उसकी, वही अफेक्टेड है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। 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 हम्म।
तो इसलिए आप एक काम करें, एक तो बच्चे के लिए आप अणु तेल लाएँ, अणु तेल नेज़ल ड्रॉप्स हैं, दो दो ड्रॉप्स सुबह शाम आप उसको नेज़ल ड्रॉप्स के रूप में दीजिए।
ओके।
इससे क्या होगा, साइनसेस क्लियर होंगे, कफ जो वहाँ जम गया है, हमारे शरीर में जो देवेश कफ होता है, वात पित्त कफ, उसमें जो कफ होता है वो स्थिरता या चीज़ों को रोकने का या
हम्म। हम्म। जी।
हम्म, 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 हम्म।
ऑब्स्ट्रक्शन का कारण करता है। तो इसके अंदर कफ उसका रुक गया है और इसीलिए कफ वो स्रोत उसके अटक गए हैं और स्रोतों के क्लीन नहीं होने की वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है।
हम्म, हम्म।
साथ ही उसको कॉन्स्टिपेशन है, उसके लिए आप त्रिफला चूर्ण दीजिए, आधी चम्मच रात को गर्म पानी से, जिससे वायु की गति नॉर्मल रहे। और अगर फिर भी हेयर प्रॉब्लम है, आंवला चूर्ण और भृंगराज चूर्ण समान मात्रा में दो दो ग्राम सुबह शाम उसको खाने के बाद दीजिए गर्म पानी से, हेयर ग्रोथ बढ़ेगी और डेफिनेटली एक रिजुविनेशन रसायन का काम करेगा, तो बहुत अच्छा इफेक्ट मिलेगा।
जी, जी। जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल, हम उम्मीद करते हैं आपकी ये समस्या आपसे जल्द से जल्द दूर हो जाए। अ, पिंकी जी भी हमारे साथ हैं। अ, सवाल पूछिए पिंकी जी।
हाँ जी ये ना मेरे हस्बैंड की ना दाढ़ी के बाल उड़े हुए हैं और बेटी है उसकी बहुत कर्ली हेयर है उसके लिए पूछना था।
ओके। ओके। अ, दाढ़ी के बाल उड़ गए, I think कोई स्किन infection का भी कारण हो सकता है ये।
बिल्कुल दिवेश, जब हम Alopecia के कारणों के अंदर जाते हैं तो स्किन infection, एक्जिमा या डर्मेटाइटिस भी एक रीज़न होता है।
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
लेकिन जैसा कि उन्होंने बताया कि दाढ़ी के बाल उड़ गए हैं, ये भी एक Alopecia ही है।
हम्म, हम्म, हम्म।
हम जब Alopecia की तीन स्टेजेस की बात करते हैं तो टोटलिस, यूनिवर्सलिस और एरेटा, जैसा कि हम तीन चीज़ें बात करते हैं, तो उसी के अंदर जो Alopecia टोटलिस है उसी की एक स्टेज है जब दाढ़ी के बाल भी उड़ जाते हैं।
एरेटा, जी। हम्म, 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 ओके।
मैडम दो बातों का ध्यान रखें, एक उनको नमक कम से कम दीजिए क्योंकि नमक डेफिनेटली पित्त बढ़ाता है और उनको प्रॉब्लम देगा।
ओके। हाँ, हाँ।
और साथ ही साथ प्याज का रस, प्याज का रस जहाँ पे भी बाल उड़े हैं वहाँ पे उनको लगाने के लिए कहिए और देखिए बहुत जल्दी उनको रिजल्ट मिल जाएगा।
हम्म, हम्म। बनारस से संजय कुछ जानना चाहते हैं, अ, पूछें संजय जी।
हाँ सर, मैं नमस्कार डॉक्टर साहब।
नमस्ते जी।
नमस्कार जी।
ये मैं थर्टी नाइन ईयर्स का हूँ और लगभग तीन साल पहले मेरा बड़ा एबनॉर्मल तरीके से बाल झड़ना शुरू हुआ, बीच में खाली हो गया है और कुछ हिस्से एकदम चिकने हो गए हैं।
हम्म, ओके।
तो क्या इसके लिए हो सकता है? और मेरी मैं प्योर शुद्ध शाकाहारी हूँ और दाल दूध वगैरह ही प्रोटीन के रूप में इंटेक ले सकता हूँ और ऐसा कोई मेंटल प्रेशर भी मैं नहीं समझता कि मुझे कुछ है।
हम्म, ओके।
कृपया बताएं क्या इसका क्या कोई इलाज?
संजय जी, अ, क्या आप डायबिटिक हैं?
जी नहीं, अभी ऐसा कुछ नहीं है।
ओके।
देखिए संजय जी, अगर ऐसी स्थिति है तो डेफिनेटली Alopecia Areata का प्राइम सिम्टम है।
हम्म, हम्म।
सबसे इंपॉर्टेंट बात इसके अंदर ये है कि अगर आप हेरिडिट्रिकल प्रॉब्लम नहीं है, यानी अगर आपके फोर फादर्स के अंदर फादर कोई प्रॉब्लम नहीं रही है तो डेफिनेटली क्योर हो जाएगी।
हम्म, हम्म, हम्म। ओके।
आप ऐसे में गार्लिक, जैसे हम लहसुन कहते हैं, लहसुन को थोड़ा सा दूध में पीसिए, उसका जो पेस्ट बन जाता है, पेस्ट बचता है, उस पेस्ट को आप scalp पे लगाइए।
जी। हाँ, हाँ। हम्म, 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 हम्म।
जैसा कि देवेश उन्होंने कहा कि वो स्मूथ हो गई, एकदम चिकनी हो गई है।
जी। बिल्कुल।
यदि वहाँ पे बिल्कुल ज़रा से भी रोम कूप हैं, ज़रा से भी अगर लोम है, तो डेफिनेटली आपको एक से डेढ़ महीने में रिजल्ट मिल जाएगा।
हाँ, हाँ। ओके, वेल एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, बताएं।
हेलो।
जी, सवाल पूछें मंजू जी।
हाँ, हमारा सवाल है कि हमारा बेटा उन्नीस साल का है और उसके सारे आगे के बाल झड़ गए हैं।
जी। ओके।
तो सर के।
इस उम्र में आगे के बाल झड़ जाना अपने आप में बहुत डिप्रेसिंग है।
बिल्कुल ये डिप्रेसिंग है। आप देखिए मैडम, कहीं उसको stress या कोई टेंशन तो नहीं है, क्योंकि कई बार इस स्टेज के अंदर जब हम स्टूडेंट्स होते हैं, पढ़ते हैं, तो टेंशन या मेंटल बहुत प्रेशर रहता है।
हम्म, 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 हम्म,
तो एक तो आप इस चीज़ के लिए काउंसलिंग कीजिए, और मैं आपको पर्सनल सजेशन ये दूंगा, क्योंकि इस एज में अगर बाल गए हैं तो you need to meet a dermatologist.
हम्म, हम्म,
एक बार आप डॉक्टर से मिल लीजिए, क्योंकि देखने के बाद ही बता पाएंगे कि आखिर किस कारण से बाल गए हैं।
हम्म।
थायराइड कॉम्प्लिकेशंस की वजह से भी कुछ लोगों में Alopecia की समस्या उत्पन्न हो जाती है।
बिल्कुल देवेश, थायराइड जो कि हम लोग बोलते हैं कि हमारा band master of all the hormones, यानी हमारे शरीर में जितने भी हार्मोन्स हैं उन सबको रेगुलेट करने वाला थायराइड हार्मोन है।
हम्म, जी।
अगर थायराइड हार्मोन कम सिक्रेट हो रहा है यानी हाइपोथायरॉयडिज्म हो रहा है, यानी कि हमारी जो बॉडी की मेटाबॉलिक रेट है या जितनी भी वर्क एफिशिएंसी है वो कम हो गई है, तो डेफिनेटली ऐसे में Alopecia हो सकता है, क्योंकि प्रॉपर ग्रोथ, जैसा कि मैंने कहा था कि hair follicles की प्रॉपर ग्रोथ नहीं हो पाती और इसकी वजह से Alopecia होता है।
हम्म, ओके। हाँ, हाँ। हम्म, जी। हाँ। यानी बॉडी एनालिसिस अपना करवा के रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। समय समय पर पूरा फिजिकल चेकअप ज़रूर कराएं। हम ये भूल जाते हैं अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, अपने व्यस्त लाइफस्टाइल में इन चीज़ों को, पर ध्यान देना ज़रूरी है क्योंकि हमारा शरीर भी वक्त वक्त पर चेकअप मांगता है। वक्त यहाँ एक और ब्रेक का, कहीं मत जाइएगा। diet में प्रोटीन कंटेंट को बढ़ाकर आप अपने बालों की क्वालिटी को बहुत बेहतर बना सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप विटामिन ई का सेवन भी अपनी diet में ज़्यादा करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको Alopecia से दूर होने में भी ये मदद करेगा और आपके बालों को बहुत ही स्मूथ और सिल्की भी बनाता है। किरण जी हमारे साथ हैं, बताएं किरण जी।
हेलो।
जी नमस्कार।
जी मैं किरण नहीं नीलम बोल रही हूँ।
जी सवाल पूछें नीलम जी।
मेरा सवाल ये है कि मेरी एज ट्वेंटी फाइव है और मेरी हेल्थ में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल ठीक ठाक है, ना कोई टेंशन है।
ओके।
लेकिन मेरी बहुत ज़्यादा बाल जो है खास दिमाग वाली जगह से वाइट हो रहे हैं और मुझे प्लीज़ कोई ऐसा घर की बहुत सॉलिड वाली होम रेमेडी बताइए जिससे ये वाइट होने बंद हो जाए।
ओके।
और मैं हर्बल मेहंदी, आंवला, रीठा, शिकाकाई, भृंगराज, जटामासी, ये सब चीज़ें मिला के लगाती रहती हूँ।
ओके।
देखिए आपने जो अच्छी अच्छा सवाल पूछा। देखिए आपकी जो एज है, इस एज में इस तरह से बालों का असमय समेत सफ़ेद होना दो बातों की ओर हमें दृष्टिकोण देता है।
हम्म, हम्म,
पहला तो ये कि कहीं आपको कोई ब्रेन से रिलेटेड डिसऑर्डर तो नहीं है, कोई भी न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर जैसे हाइपर फंक्शनिंग या हाइपर फंक्शनिंग, और दूसरी बात कहीं कोई साइनस से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं है।
हम्म, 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 ओके।
क्योंकि दिवेश होता क्या है, कई बार देखा जाता है कि जो साइनस के पेशेंट होते हैं उनके बहुत जल्दी बाल सफ़ेद हो जाते हैं, और बाल सफ़ेद होने का मतलब ये है कि जो ग्रोथ है हेयर्स की वो रुक गई है, अब वो डैमेज होना शुरू हो गए हैं।
हम्म, जी, जी। हम्म, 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 ओके।
ऐसे में आप एक काम करें, गुंजाद्य तेल, गुंजा दी गुंजाद्य तेल आपको इजीली मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा।
हम्म,
इसकी चार पांच ड्रॉप्स, ज़्यादा नहीं, केवल चार पांच ड्रॉप्स लेके रोज़ रात को सोने से पहले धीरे धीरे scalp में लगाइए और सुबह उठ के आप नॉर्मल साबुन से या फिर केवल आंवला रीठा का किसी भी शैम्पू से वॉश कर लीजिए।
हम्म, हम्म, हम्म,
आप देखिए आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा और धीरे धीरे जो आगे की ग्रोथ होने वाली है, नो डाउट जो बाल सफ़ेद हो गए उनका तो हम कुछ कर नहीं सकते, लेकिन जो अगले बाल आएंगे, जो ग्रोथ होगी वो ज़रूर काले और घने बाल मिलेंगे।
हम्म, हम्म, जी हम भी यही उम्मीद करते हैं। एक और कॉलर हमारे साथ हैं, बताएं मिस्टर ग्रोवर, सवाल पूछें।
हेलो।
जी कहें।
सर जी नमस्कार।
नमस्कार।
मेरा बेटा पच्चीस साल का है, उसके चोटी से बाल गिरने और झड़ने शुरू हुए हैं।
जी। ओके। 24 साल की उम्र में बाल झड़ने शुरू हो गए हैं।
देखिए चौबीस साल की उम्र में ही जड़ रहे हैं तो वही दोबारा वही बात कहूँगा कि अगर ये हेरिडिटरी है तो हाँ हम इसे कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन हाँ रीग्रोथ करना मुश्किल है।
हम्म।
और अगर Alopecia के कारण है, अगर वहाँ पे पैची स्किन है और वहाँ पे कोई ग्रोथ बिल्कुल भी आपको नहीं दिख रही है, आप डॉक्टर से मिलें और साथ ही साथ मंजिष्ठा चूर्ण, मंजिष्ठा चूर्ण आधी चम्मच और आधी चम्मच आंवला चूर्ण समान मात्रा में मिलाकर दिन में तीन बार आप देखिए अपने बालक को दीजिए।
हम्म। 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 ओके। हम्म। हम्म। ओके।
और हाँ उसको नमक और डेफिनेटली मूंग और मसूर की दाल ये अवॉइड कराइए, उसको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
हम्म। जिन लोगों ने कभी ना कभी कीमोथेरेपी कराई होती है उन लोगों को भी बहुत खतरा होता है Alopecia होने का।
बिल्कुल दिवेश, कीमोथेरेपी अपने आप में एक बहुत मेजर ट्रीटमेंट होता है। ये बेसिकली एक साइड इफेक्ट है और Alopecia के अंदर Alopecia तो होता ही होता है।
हम्म। हम्म।
जो भी पेशेंट अगर कैंसर के या फिर किसी भी ऑटोइम्यून डिसऑर्डर के पेशेंट्स हैं और उनको अगर कीमोथेरेपी कराइए, रेडियोथेरेपी कराइए तो डेफिनेटली नेल्स का गिरना और बालों का गिरना ये होता ही है।
जी जी। जी। तो ऐसे में diet में किस तरह के चेंजेस ला सकते हैं वो लोग?
देखिए diet के अंदर जैसा कि अभी शुरुआत में ही देवेश आपने कहा कि प्रोटीन का इंटेक बढ़ाइए, विटामिन्स लीजिए, हैवी फूड मत लीजिए, जितना भी स्रोतों को रोकने वाला है, दूध प्रचुर मात्रा में लीजिए, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स लीजिए, लाइट diet लीजिए और फ्रीक्वेंसी ज़्यादा बढ़ाइए।
हम्म। जी। हम्म। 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 ओके।
एक बार में ज़्यादा खाने के बजाय हल्की हल्की थोड़ी थोड़ी फ्रीक्वेंसी में लीजिए, जिससे प्रॉपर डाइजेशन हो और आपके दांत भी अच्छे से पुष्ट रहें।
बालों के लिए कोई लोकल एप्लीकेशन कोई ऐसा आप बताएँ जिससे कि अगर अचानक ही बाल एक जगह से सर से हट जाते हैं तो घर पे कुछ चीज़ों का इस्तेमाल करके वो एटलीस्ट कुछ रिजल्ट्स पा सकें।
देखिए अगर हम घरेलू नुस्खे की बात करते हैं तो जैसा कि मैंने प्रोग्राम में बताया था अभी, सबसे अच्छी दवाई है लहसुन।
हम्म। जी। हम्म।
लहसुन को घिस के लगा लीजिए, उसका ऑइंटमेंट बना लीजिए या सरसों के तेल में उसको घिस लीजिए या उसको सरसों के तेल में पका लीजिए।
हम्म। हम्म। ओके।
लहसुन अपने आप में एक रसायन भी है और साथ ही साथ में अगर वहाँ पे कोई फंगल infection या बैक्टीरियल infection हो गया है तो उसको भी बहुत जल्द हील करेगा और अगर ये पैची स्किन की प्रॉब्लम है तो बहुत जल्द आपको रिकवरी देगा।
हाँ हाँ। ओके। हम्म। क्या कभी-कभी कैल्शियम की कमी की वजह से भी ये समस्या हो सकती है?
बिल्कुल दिवेश, जैसा कि हम अभी बात कर ही रहे हैं प्रॉपर न्यूट्रिशनल diet जिसमें प्रोटीन्स भी हैं, विटामिन्स भी हैं, कैल्शियम है, जिंक है, आयरन है, पोटेशियम है, ये सारे हमारे जो मिनरल्स हैं ये डेफिनेटली बालों की ग्रोथ के लिए और रीजनरेशन के लिए बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है।
जी। हम्म। हम्म। जी। ओके। जी, लेकिन फिर भी कुछ लोग जो चिंता से ग्रस्त होते हैं, तनाव से ग्रस्त होते हैं, एंग्जाइटी उनके मन में होती है, कभी-कभी वो लोग जो बालों की गिरने की समस्या से जूझ रहे होते हैं कि उन लोगों को क्या करना चाहिए, क्योंकि वो फिजिकली बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है उनके साथ, प्रॉब्लम दिमाग में है।
देखिए जैसा कि दिवेश आपने कहा कि प्रॉब्लम दिमाग में है तो क्यों ना हम दिमाग को ही तंदुरुस्त रखें और दिमाग को तंदुरुस्त रखने के लिए सबसे अच्छी चीज़ है मेडिटेशन और प्राणायाम।
हम्म। जी। ओके।
जितना आप प्राणायाम करेंगे यानी वायु का अनुलोम और विलोम जितना ज़्यादा करेंगे नर्व सेल्स में उतना अच्छा वाइब्रेशन होगा, अच्छी वर्किंग होगी, वर्क एफिशिएंसी बढ़ेगी और आपको ज़िंदगी में ऐसी प्रॉब्लम भी नहीं होगी।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी, लेकिन बालों के साथ साथ जब कोई भी समस्या हमारे साथ जुड़ती है, चाहे वो बाल गिरने की हो, चाहे वो असमय बालों में पैचेज आने की हो, उसका सीधा असर मानसिक तौर पे जब हमारे साथ होता है, वो कहीं ना कहीं हमारे कॉन्फिडेंस को बहुत लो करती जाती है। क्या हमें ऐसी समस्या के साथ साथ जब हम जुड़ जाते हैं, कुछ ऐसी टेक्निक्स, कुछ ऐसी चीज़ें जो ज़िंदगी में अपना सके जिससे अगर कॉन्फिडेंस भी लो होता है तो कम से कम हम सही तरह से अपने कामों में कोई प्रॉब्लम ना आए हमारे साथ?
देखिए, जैसा हम प्रज्ञा में हमेशा बोलते हैं कि बी Positive, हमेशा Positive रहिए और आपकी जो बॉडी में हर सेल्स है वो सोचिए कि आपके सेल्स रिजुविनेट हो रहे हैं हर बार आपको, जैसा कि देवेश आप हमेशा कहते हैं कि वो ग्रो कर रहे हैं और वो हैप्पी हैं, खुश रहिए, क्योंकि ये प्रॉब्लम अगर ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है तो अपने आप में जो हमारी बॉडी का अगर हम अच्छा खाते हैं, अच्छी diet और न्यूट्रिशन लेते हैं तो डेफिनेटली अपने आप में ठीक होता है।
जी। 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 हम्म। जी। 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 हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। ओके।
Within six months to one year ये अपने आप ठीक हो जाता है। तो कोई ऐसी चिंता वाली बात है नहीं, नॉर्मल काम करिए, खुश रहिए और देखिए आपके नर्व सेल्स आपको फटाफट ठीक करेंगे।
I think ये इस बात का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वेल सौरभ जी, menz में आज इन सभी बातों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much.
My pleasure.
बीमारी चाहे कोई भी हो, शरीर के किसी भी हिस्से में हो, अगर उसके होने का असर आपके दिमाग पर हो रहा है, अगर आप सोच रहे हैं कि हाँ मैं बीमार हूँ, तो उसके ठीक होने में जो वक्त लगता है शायद वो वक्त उससे भी ज़्यादा वक्त ले, आपको हो सकता है उसके ट्रीटमेंट में ज़्यादा वक्त लगे। तो कभी भी किसी भी समस्या को अपने जहन में लेकर मत जाइए, ये मत सोचिए कि मैं बहुत बीमार हूँ और मुझे ठीक होने में शायद वक्त लगे। दिमाग पर जब आप समस्या से दूर हटा देंगे, किसी भी समस्या को अपने जहन से हटा देंगे, तो वो समस्या आपकी ज़िंदगी से भी, आपके शरीर से भी बहुत ही जल्द हट जाएगी। फिलहाल इतना ही।